Tejas Classes में आपका स्वागत है। उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2020 तक बिहार में जितने भी एग्जाम हुए हैं उसमें टोटल 12000 प्रश्न बनता है, जिसका यह पार्ट 43 है। इससे पहले हम लोग 42 पार्ट डिस्कस कर चुके थे, जिसमें उनचालीस सौ सत्तर तक के प्रश्न को डिस्कस किए थे। आज हम लोग उनचालीस सौ इकहत्तर से चालीस सौ पचास तक के यानी 80 प्रश्न को डिस्कस करेंगे। यह सीरीज रोज़ रात आपको 8 बजे मिलता है, लेकिन आज आपको साढ़े आठ से भी लेट हो सकता है, क्योंकि आ, मैं जिस कॉलोनी में रहता हूँ वहाँ पर आ, कुछ फंक्शंस हो रहा है, तो मैं तकरीबन कॉलोनी से फोर किलोमीटर दूर आ चुका हूँ, बट अभी भी स्टिल साउंड आ रहा है और मुझे कोई प्लेस नहीं मिला, तो मैं सड़क के किनारे ही हूँ, रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा आ, ये बगल का नॉइज़ आए, तो आप लोग थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिए, क्योंकि मैं भी कर रहा हूँ। देखिए, इंडिया का आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं ना, तो यहाँ से आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट प्रश्न देखने को मिलेंगे। आज का पहला प्रश्न है, ऋग्वेद काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो उपजीविका पे। अगला प्रश्न है, भारत का विभाजन किस योजना के तहत किया गया था? तो माउंटबेटन योजना उन्नीस सौ सैंतालीस यानी इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट भी उसको बोलते हैं। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह द्वारा हुआ सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासनकाल का अंत हो गया था। अगला प्रश्न है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो अठारह है। अगला प्रश्न है, पर्शियन भारत में सर्वप्रथम कहाँ आए थे? तो सूरत में आए थे। अगला प्रश्न है, चांद बीबी जिन्होंने अकबर के बल के सामने समर्पण कर दिया था, कहाँ की शासिका थी? तो अहमदनगर। सिर्फ अहमदनगर की ही नहीं, वो बीजापुर के भी शासिका थी। अगला प्रश्न है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो बाबर ने की थी। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? तो यह मैसूर के थे। अगला प्रश्न है, नादिर शाह भारत पर आक्रमण कब किया था? तो सत्रह सौ उनचालीस में। अगला प्रश्न है, दक्कन पर विजय प्राप्त करने वाले प्रथम मुसलमान कौन थे? तो अलाउद्दीन खिलजी थे। सॉरी फ्रेंड्स, आपको थोड़ा सा आ सकता है क्योंकि मुझे कोई प्लेस नहीं मिला आज रिकॉर्ड करने के लिए और एकाएक फंक्शन था, मुझे पता नहीं था। अगला प्रश्न है, धावर तेल क्षेत्र कहाँ पड़ता है? तो यह सऊदी अरब में पड़ता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के अंदर तापक्रम कितनी देर से बढ़ता है? तो एक डिग्री सेल्सियस प्रति बत्तीस मिनट मीटर पे। अगला प्रश्न है, अश्खाबाद किसकी राजधानी है? तो तुर्कमेनिस्तान की। अगला प्रश्न है, बिहार राज्य की सीमाएं कितने राज्यों से घिरी हुई है? तो तीन राज्यों से घिरी हुई है। अगला प्रश्न है, भारत के सेना बलों का उच्चतम कमांडर कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। आपको आवाज़ भी धीरे धीरे आ सकता है क्योंकि रोड के किनारे मैं बहुत तेज नहीं बोल सकता हूँ। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा निर्बल दुर्बल वर्गों को शिक्षा संबंधी सुरक्षा प्रदान की गई? तो छियालीसवां। अगला प्रश्न है, काम करने के अधिकार को राज्य के नीति निर्देशक तत्व के किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो इकतालीस। अगला प्रश्न है, किस संशोधन के अंतर्गत संविधान में मूलभूत अधिकारों को समाविष्ट किया गया है? तो बयालीसवां। अगला प्रश्न है, इराक कितनी देशों से घिरा हुआ है? तो छह देशों से। और कौन से छह देश से घिरे हुए हैं आप उसका नाम जरूर मुझे कमेंट करके बताइए। अगला प्रश्न है, यूफ्रेटस नदी की उत्पत्ति स्रोत क्या है? तो क्या है? तुर्की। अगला प्रश्न है, रेडियो यानी ब्रॉडकास्टिंग में आवाज़ और संगीत तरंगों लहरों को वाहन तरंगों से जोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो मॉड्यूलेशन। अगला प्रश्न है, तैलीय पतली फिल्मों में सुंदर दिखने वाले रंगों प्रकाश से होने वाली घटना से होती है, जिन्हें क्या कहते हैं? तो व्यक्तिकरण।
अगला प्रश्न है, हाइपो का सूत्र क्या होता है? तो N A two S two O three. अगला प्रश्न है, संस्पर्श विधि में उपयोग किया जाने वाला उत्प्रेरक क्या होता है? तो वी टू ओ फाइव। अगला प्रश्न है, डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर यूरिया क्या देता है? तो बाईयूरेट देता है। अगला प्रश्न है, सोल्वे की प्रतिक्रिया का सह उत्पाद क्या होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, फ्रीडल क्राफ्ट की अभिक्रिया में प्रयुक्त उत्प्रेरक क्या है? तो एल्युमिनियम क्लोराइड। अगला प्रश्न है, कौन सा लवण ग्रीन फ्लेम परीक्षण देता है? तो B A C L two. अगला प्रश्न है, माइक्रोप्लाज्मा विषाणु से भिन्न क्यों होते हैं? क्योंकि यह टेट्रा टेट्रासाइक्लिन पर संवेदनशील है। अगला प्रश्न है, अगर पूरा प्रो रूपांतरित स्वांगी कारक फलन है तो यह क्या है? तो फाइलोक्लेड है। अगला प्रश्न है, आलू का अग्रशीर्षण किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो अल्टरनिया के। अगला प्रश्न है, साधारणतः मनुष्य में पाया जाने वाला पोर्क टेपवर्म कौन है? तो टेनिया सोलियम। अगला प्रश्न है, प्लाज्मोडियम वाइवकस मानव में अंतः परोपजीवी है, वह कहाँ पाया जाता है? तो आरबीसी में। अगला प्रश्न है, किसकी मुख गुहा में रेडुला पाया जाता है? तो स्नेल के। अगला प्रश्न है, उत्परिवर्तन पैदा करने के लिए एक्स किरणों का उपयोग किसने किया था? तो मुलर ने। अगला प्रश्न है, लाल आर आर को सफेद डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ क्रॉस कराते हैं तो सभी आर डब्ल्यू वंशज गुलाबी होते हैं। ये यह एक निदर्शन है कि आर कैसे जीन है? तो अधूरा डोमिनेंट होता है। अगला प्रश्न है, ड्रोसोफिला में ज्वाइंट गुणसूत्र कहाँ मिलते हैं? तो लाल ग्रंथि में। अगला प्रश्न है, स्तनपायी अंडक का बाहरी पारदर्शक परत को क्या कहते हैं? तो जोना पेलुसीडा। अगला प्रश्न है, भारत में कितने केंद्रशासित प्रदेश है? तो अभी के हिसाब से आठ है और अट्ठाईस राज्य हैं। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति महोदय करते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में किस पद का उल्लेख नहीं है? तो उप प्रधानमंत्री का नहीं है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की सदस्य की संख्या कितनी होती है? तो देखिए पंद्रह होता है, टोटल तो पंद्रह है, लेकिन पांच ही परमानेंट मेंबर है। अगर आपको याद है पांचों परमानेंट मेंबर का नाम तो जरूर कॉमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो हेग में। अगला प्रश्न है, नागार्जुन सागर बांध कहाँ स्थित है? तो तेलंगाना में। अगला प्रश्न है, मालगुडी डेज के लेखक कौन है? तो आर के नारायण। अगला प्रश्न है, सबसे गहरा एवं भूबांधित बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापट्टनम। अगला प्रश्न है, वैशाली किसके लिए प्रसिद्ध है? क्योंकि यह महावीर का जन्म हुआ था। आ, मुझे मैं मैं समझ सकता हूँ चूँकि बाहर का नॉइज़ आ रहा है जो आपको थोड़ा सा परेशान कर सकता है, बट क्या है कि मुझे भी परेशान कर रहा है तो थोड़ा सा मैं भी कष्ट कर रहा हूँ और आपको सीखना है तो आपको भी थोड़ा कष्ट करना पड़ेगा। अगला प्रश्न है, बक्सर की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो सत्रह सौ चौंसठ में, लेकिन एग्जैक्ट डेट आपको याद रखना बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ। अगला प्रश्न है, बिहार एक ब्रिटिश भारतीय प्रांत किस वर्ष बनाया गया था? तो उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। अगला प्रश्न है, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो सासाराम में। अगला प्रश्न है, विष्णुपद मंदिर का निर्माण किया गया निर्माण गया में फल्गु नदी के किनारे किसने बनवाया था? तो रानी अहिल्याबाई ने। अगला प्रश्न है, संविधान सभा किस वर्ष गठित की गई थी? तो उन्नीस सौ छियालीस में। अगला प्रश्न है, संविधान की ड्राफ्टिंग समिति के प्रमुख कौन थे? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर।
अगला प्रश्न है, भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था किस पर आधारित है? तो ब्रिटिश व्यवस्था पर। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह सर्वप्रथम किसने आरंभ किया था? तो विनोबा भावे ने। अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप टापू कहाँ स्थित है? तो अरब सागर में। अगला प्रश्न है, भारत का अंतिम दक्षिण छोर कहाँ स्थित है? तो निकोबार द्वीप में। अगला प्रश्न है, सबसे प्राचीन चट्टानें कहाँ पाई जाती है? तो अरावली में। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है? तो ताप्ती ही नहीं, सिर्फ नर्मदा, सोन, तापी तीनों पश्चिम की ओर बहती है। अगला प्रश्न है, गौतम गौतम बुद्ध अभयारण्य किस जिले में स्थित है? तो गया में है। देखिए, बंटवारे से पहले क्या था, कुछ झारखंड के क्षेत्र हजारीबाग में था और कुछ बिहार के गया जिले में पड़ गया। अगला प्रश्न है, किस देश की जनसंख्या का घनत्व सबसे ज़्यादा है? तो बांग्लादेश पहले के हिसाब से था, अभी मोनाको आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में महिलाएं संख्या में पुरुषों से ज़्यादा है? तो केरल में। अगला प्रश्न है, किस राज्य में कोई अनुसूचित जनजातियां नहीं है? तो पंजाब ही नहीं है, हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़, दिल्ली राज्यों और पंडिचेरी केंद्र शासित प्रदेशों में भी है, नहीं है कोई जनजाति। अगला प्रश्न है, अलंकेश्वर तेल भंडार कहाँ स्थित है? तो गुजरात में। अगला प्रश्न है, किस शहर में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का यूनिट स्थित है? तो बेंगलुरु में। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत की नीति अथवा नियत कौन से थे? तो शास्त्र के। अगला प्रश्न है, भागवत गीता और शांति पर्व दोनों का समावेश कहाँ होता है? तो महाभारत में। अगला प्रश्न है, सातवाहन किस प्रदेश के थे? तो आंध्र प्रदेश के। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत की राजभाषा कौन सी थी? तो फारसी थी। अगला प्रश्न है, मुगल कौन थे? तो ये तुर्क थे। अगला प्रश्न है, अकबरनामा के लेखक कौन थे? तो अबुल फजल थे। अगला प्रश्न है, शुगर के परीक्षण में किसका प्रयोग होता है? तो बेनेडिक्ट का घोल। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन माँ के दूध में नहीं होता है? तो विटामिन सी आपको नहीं मिलेगा। अगला प्रश्न है, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का सिद्धांत किसने दिया था? तो डोबर डोबरनियर ने। अगला प्रश्न है, सिल्वर रेवोल्यूशन का किससे संबंध है? तो पोल्ट्री फार्मिंग से, यानी अंडे से। अगला प्रश्न है, नाइट्रोसोमोनास किसके ऑक्सीडेशन में मदद करता है? तो अमोनिया से नाइट्रेट का। अगला प्रश्न है, बीओडी क्या है? तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अगला प्रश्न है, आदमी के सलाइवा में कौन सा एंजाइम होता है? तो टाइलिन। और आज का आखिरी प्रश्न है, रक्त के जमने में कौन मदद करता है? तो विटामिन के। चलिए मैं समझ सकता हूं कि आप लोगों को परेशानी हुई है, ठीक है, आ, मैं भी फेस किया हूं, ताकि बहुत सारे समस्याएं थी, लेकिन मैं नहीं चाहता था कि आपका सेट थोड़ा भी डिले हो, इसलिए मैंने 80 प्रश्न को ही डाला है और फंक्शन की वजह से मैं सड़क पे सड़क के किनारे कर रहा हूं, तो आप समझ सकते हैं। चलिए, आपने इतना सपोर्ट किया तो मेरा भी दायित्व बनता है कि मैं किसी भी सर्कमस्टांसेस में अगर मैं दे सकता हूँ तो मैं दूंगा, ठीक है, ऐसे ही मैं देते रहूँगा वीडियो, आप लोगों का टेंशन नहीं लेना है। चलिए फिलहाल के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, टाटा और बाय बाय।